Hi everyone, welcome back to my channel friends. आज दोस्तों हम रिव्यू करने जा रहे हैं थायरॉक्सिन सोडियम टैबलेट्स यानी कि thyronorm टैबलेट्स का। जी हाँ दोस्तों, ये thyronorm टैबलेट जो है ये एबॉट कंपनी की आती है और 125 mg की दोस्तों ये हमारे पास है। ये कई वेराइटीज़ में आती है, जैसे 25 mg, 50 mg, 75 mg, 100 mg, 125 mg and 150 mg दोस्तों। कई दोस्तों ये क्वांटिटीज़ में आती है। और दोस्तों इसका साल्ट जो होता है वो थायरॉक्सिन सोडियम सॉल्ट होता है और ये टैबलेट फॉर्म में आती है और इसकी प्राइस जो होती है वो दो सौ चार रुपये होती है फॉर 120 टैबलेट्स, 120 टैबलेट्स दोस्तों इस डिब्बी के अंदर होती हैं। और ये टैबलेट दोस्तों आपको हमेशा डॉक्टर की सलाह के द्वारा ही लेनी चाहिए। और दोस्तों इस पे Thyroid ये बनी हुई है, Thyroid ग्लैंड, और दोस्तों ये Thyroid की बीमारी में खाई जाती है। और Thyroid दो टाइप्स की होती है, हाइपोथायराइडिज्म एंड हाइपरथायराइडिज्म। जो हाइपोथायराइडिज्म होता है दोस्तों उसमें शरीर का वज़न दोस्तों बढ़ जाता है और मेटाबॉलिज्म दोस्तों शरीर का घट जाता है। इस कारण दोस्तों हमारे शरीर का वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ता है। और हाइपरथायराइडिज्म में दोस्तों हमारे बॉडी का दोस्तों वेट जो होता है वो बहुत ही कम हो जाता है, जिससे दोस्तों हमारे शरीर में दोस्तों नसें और दोस्तों जो शरीर में दोस्तों और ब्लड वेसल्स जो होती हैं वो दोस्तों बहुत पतली हो जाती हैं, थिन हो जाती हैं, जिससे दोस्तों ब्लड जो होता है वो दोस्तों बहुत ही तेज़ी से दोस्तों सर्कुलेट होता है। इस कारण दोस्तों हाइपरथायराइडिज्म में दोस्तों वज़न बहुत ही तेज़ी से घटता है पेशेंट का। इसलिए दोस्तों Thyroid को रेगुलेट एंड कंट्रोल करना ज़रूरी होता है। इसके लिए दोस्तों ये जो टैबलेट है दोस्तों ये प्रेस्क्राइब करी जाती है डॉक्टर के द्वारा। और फ्रेंड्स ये जो टैबलेट है ये आपको खाली पेट सुबह खानी होती है। और आपको दोस्तों इस टैबलेट को खाने के बाद कुछ भी दोस्तों एक घंटे तक नहीं खाना चाहिए, जिससे दोस्तों इसका प्रॉपर इफ़ेक्ट आपकी बॉडी में दोस्तों पता चले। और दोस्तों ये टैबलेट अगर आपकी एक बार शुरू हो गई तो दोस्तों ये लाइफ टाइम चलती है और दोस्तों रेगुलर चलती है, जब तक दोस्तों ये डॉक्टर आपसे चेकअप वगैरह कराते रहते हैं और दोस्तों इसकी डोज़ को दोस्तों एडजस्ट करते रहते हैं। जैसे ये 125 mg की है दोस्तों बॉटल। और दोस्तों अगर आपका टेस्ट दोस्तों आप Thyroid का कराते हैं तो दोस्तों अगर आपके टेस्ट में दोस्तों कोई भी दोस्तों जो रिपोर्ट होती है वो दोस्तों अगर घटती या बढ़ती है तो दोस्तों उसी के हिसाब से डॉक्टर जो है इसकी डोज़ को दोस्तों एडजस्ट करता है। इसीलिए आपको अपने हिसाब से दोस्तों ये बॉटल नहीं ख़रीद के खानी है, आपको हमेशा टेस्ट कराना है। उसके बाद दोस्तों ये जो है टैबलेट्स ये आपको सुबह खाली पेट खानी होती हैं। और ये टैबलेट दोस्तों खाने में तो दोस्तों कोई टेस्ट इनका नहीं होता है, एकदम टैबलेट के जैसी ही होती है। और लेकिन दोस्तों Thyroid में दोस्तों ये इफ़ेक्टिव ज़रूर हैं और इससे दोस्तों शरीर में दोस्तों जो वेट जो बढ़ रहा होता है वो घटता नहीं है, वो दोस्तों वेट उतना ही रहता है। लेकिन दोस्तों जब आप इसको खाते हैं तो आपकी Thyroid बीमारी यानी कि जो रिपोर्ट होती है वो दोस्तों एक दोस्तों नॉर्मल आ जाती है इसको खाने से। और आपको ये टैबलेट जो है डेली आपको सुबह खाली पेट ही खानी चाहिए और दिन में सिर्फ एक बार ये खाई जाती है। तो दोस्तों आप अगर Thyroid से दोस्तों परेशान हैं तो अपने डॉक्टर को दोस्तों ज़रूर दिखाइए। और ये टैबलेट दोस्तों इस टाइप की होती हैं इस बॉटल के अंदर, और यहाँ पे दोस्तों कैप लगी होती है। इस कैप को दोस्तों खोल के आप टैबलेट को सुबह निकाल सकते हैं और दोस्तों खा सकते हैं। और ये टैबलेट दोस्तों एक बार अगर स्टार्ट हो जाती है तो दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों बंद नहीं होती है और ये आपको लाइफ टाइम ही खानी होती है। तो इसलिए बिना डॉक्टर की सलाह के दोस्तों ये आप टैबलेट बिल्कुल ना खाइए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।